हेलो दोस्तों, A.K Electronic में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो सभी, आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों हम ये यहाँ पर रामसंस के स्पीकर लाए हैं, यानी कि जो आउटपुट के स्पीकर रहते हैं हमारे जो होम थिएटर में लगते हैं वो लाए हैं। तो दोस्तों अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर हमारे चार ओम्स के, के करीब है, ठीक है, चार से या पाँच ओम्स तक के रहते हैं ये। तो दोस्तों ये हमारे अगर शॉर्ट हो जाते हैं तो आईसी हमारी ये फूक देते हैं। तो दोस्तों इसका रीज़न क्या होता है शॉर्ट होने का, तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ। जैसे कि हमारा कोई कभी भी ये शॉर्ट हो सकते हैं, तो हमें अगर हमारी आईसी ख़राब ना हो तो हम दोस्तों इनमें Capicetor ये लगा सकते हैं। तो दोस्तों आपने यहाँ पर देख लिया होगा कि यहाँ पर कितने वोल्ट के और कितने एमएफ के Capicetor है, यानी कि 25 वोल्ट बाईस सौ एमएफ के, दो सौ बीस एमएफ के, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों दो सौ बीस एमएफ के। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे 25 वोल्ट दो सौ बीस एमएफ के Capicetor लगेंगे। तो दोस्तों ये हमारे किस वजह से लगाए जाते हैं, जिससे कि दोस्तों हमारी आईसी ना फूके। तो दोस्तों अब हम इसे कैसे लगाएंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और इस वजह से दोस्तों ये हमारे स्पीकर के आउटपुट में यानी कि लगाए जाते हैं, जिससे कि दोस्तों ये शॉर्ट ना हो, ये शॉर्ट होके हमारी आईसी ना फूके। तो दोस्तों आप भी लगा सकते हो, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमारा जो रहता है ये स्पीकर, अगर हमारे दोस्तों ये शॉर्ट हो जाता है तो आईसी हमारी फूक देता है। तो दोस्तों इतने का स्पीकर नहीं है जितने की हमारी आईसी आ जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों हम इस वजह से यहाँ पर लगा जाते हैं ये, जैसे कि आप कंपनी वाले में भी आप देख सकते हो, वहाँ पर दोस्तों उसमें दिए रखते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर अभी सोल्डरिंग करूँगा और इसमें कोई सा भी माइनस प्लस की तरफ आप लगा सकते हो, ठीक है। यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हो इधर माइनस है और इधर प्लस है, आप किधर की साइड से भी इसे लगा सकते हो, उससे कोई दिक्कत आने वाली नहीं है यहाँ पर। तो मैंने आपको बता दिया कि दोस्तों यहाँ पर इस वजह से ये हाँ, यहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस वजह से दोस्तों ये लगाए जाते थे। तो दोस्तों हमारे चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ, इसे माइनस जैसे इधर की साइड मैंने रखा है तो आप भी उसे उधर की साइड रख सकते हो या प्लस की तरफ भी आप उसे लगा सकते हो, क्योंकि दोस्तों ये इस वजह से लगाया जाता था। अगर दोस्तों मीओफ ज़्यादा रखोगे, जैसे मैंने रखा 220, तो ये नहीं, यानी कि मोटी आवाज़ आएगी। अगर इससे कम रखते हो, जैसे कि सैंतालीस मीओफ भी रखते हो आप, पच्चीस वोल्ट सैंतालीस मीओफ, तो उससे भी कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, क्योंकि हमारा जितनी मीओफ घटेंगे उतनी हमारी आवाज़ बढ़िया आएगी और जितने हमारे मीओफ ज़्यादा होंगे उतनी आवाज़ मोटी आएगी। तो दोस्तों यही रीज़न होता है, अगर हमारे ख़राब हो जाते हैं ये स्पीकर तो आईसी फूक देते हैं। तो दोस्तों यही रीज़न होता है कि हम इसमें यानी कि पहले Capicetor लगा दें, अगर हमारा नया स्पीकर आया हो तो। तो हमने दोस्तों इसमें नया Capicetor लगा दिया है, यानी कि नया स्पीकर आया था, Capicetor इसमें लगाया है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों ये पाँच ओम्स का है, ठीक है। मैंने ओम्स निकालने का तरीका भी बता रखा है, आप चाहे तो मेरी चैनल पर जाकर मेरी वीडियो देख सकते हो, ओम्स के कैसे निकाले, वाट कैसे निकाले।
तो यहाँ पर मैंने दोस्तों आपको बता दिया प्लस माइनस किधर की साइड भी आप लगा सकते हो, ठीक है। तो दोनों तरफ से आप इसे लगा सकते हो। तो जैसे मैंने आपको बताया सेम आप भी ऐसे इसमें लगा सकते हो, क्योंकि आपका बिल्कुल भी ना तो आईसी फूकेगी और ना ही आपका कुछ होगा, ठीक है। तो ये Capicetor लगाइए, बिल्कुल अच्छी तरीके से चलेगा आपका होम थिएटर, जो भी आउटपुट के स्पीकर है। तो आप कैसे भी इसे लगा दीजिए, इसे जो Capicetor रहता है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से वर्क करेगा, ठीक है। अगर कुछ भी देखना होगा इसके बारे में दोस्तों, इसके वाट कैसे निकाले और जो इसके ओम्स कैसे निकालें, तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।